इस बीच दिली के सराय काले खाँ चौक का नाम बदला गया है सराय काले खाँ चौक का नाम अब बिरसा मुंडा चौक होगा भगवान विर्सा मुंडा की तेर सोवी जैंती का दिनाच और ऐसे मौके पर जहां एक तरफ सराय काले खां पर विर्सा मुंडा की प्रतिमा लगाई गई है आपसे कुछ दिर पहले जिस खबर का में जिकर कर रही थी और अब बड़ी खबर ये भी आपको बता दें कि सराय का काले खां चौक का नाम बदल दिया गया है अब इसका नाम बदल कर विर्सा मुंडा चौक कर दिया गया है तो भगवान विर्सा मुंडा कुछ द्हांजली देते हुए ये बड़ा फैसला जो लिया गया है सराय काले खां का नाम बदल कर अब विर्सा मुंडा चौक कर दिय हुए जाइन्टी का मोकाज पूरा देश भगवान बिर्स मुंड़ा को समर्पित और उन्हें श्रधान्जली देने के लिए कारेक्रमों का आयोजन किया जा रहा है और इसी क्रम में यह जो तस्पीरे आप से कुछ तेर पहले की तस्पीरे हैं जब भगवान विर्सा मुंडा की बीस फीट उची प्रतिमा जिसका अनावरण दिल्ली में प्रधानमत्वी नरेंद्र मोदी ने किया यहां सराय काले खां और अब इसी सराय काले खां चौक का नाम बदल कर भगवान विर्सा मुंडा चौक रखने का फैसला कर अनावरण दिल्ली अगया है सीथे आपको लेकर चलेंगे हमारे सथा अबारे सायोगी नीरच पांडे इस वक्त मौचूद है और क्या टीटेल्स मिल रही है नीरच प्रमाना मैं आपको बता दूँँ आज बिल्दा मंडा की एक सो पचासी जन दियांती है इस मोके पर आज दिल्ली में कारिकम वस्ता गया था बजेरा उद्दानी पेंडर में और सराय काले खांडे चौक है वहाँ पास दीज ठीक की प्तिमा जो उद्दान का वो खिडेट भी है वहीं पे दीज ठीक की प्तिमा साज अनावरण ग्रेमंती अमिशा ने किया और चुकि ये कारिकम प आप से बूआ जानकारी कई पर ने रिष्पांडे करें नीरिशमांडे तो सराय काले खांडे खांड का नाम पदल दिया गया आठ से सराय काले खांड चौक जो वो भगवान बिरसा मुंडा चौक के नाम से जाना जाएगा